तो आपने इस रिपोर्ट में अयोध्या के विशेष दीपोत्सव के बारे में सुना और ये जो विशेष दीपोत्सव है अयोध्या का, वहां पर एक रिकॉर्ड बन रहा है 24 लाख दियों को प्रज्वलित करने का। सीधे लिए चलते हैं आपको अयोध्या। ये सीधी तस्वीरें आप अयोध्या से देख रहे हैं, जहां पर कि दीपोत्सव के दौरान एक नया रिकॉर्ड बन रहा है।
जी जितेश जी, ये विहंगम दृश्य है, ये राम की पैड़ी अयोध्या का विहंगम दृश्य देखते ही नहीं बनता। मैं आज आभार व्यक्त करूंगा आपका और आपके टीम का जिन्होंने मुझे बुलाया है इस कार्य हेतु। और मैं बताऊं कि ये आतिशबाजी का इतिहास बहुत पुराना इतिहास है। दीपावली में आतिशबाजी करना एक पुराना इतिहास है। कुछ इतिहासकार मोहनजोदड़ो की खुदाई में कुछ कलाकृतियां मिली हैं जिसमें दीपावली और आतिशबाजी का प्रयोग दिखाया है। देखने मादे की अब आतिशबाजी धीरे धीरे शुरू होगी। यहाँ का ये विहंगम दृश्य देखते ही नहीं बनता है। देखिए जितेश जी, ये जो अपना राम की पैड़ी है।
तो ये जो सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं, विहंगम दृश्य अयोध्या से, जिस तरह से वहां पर 24 लाख दियों को जलाने का ये विश्व रिकॉर्ड, ये कीर्तिमान, एक नया कीर्तिमान बनाया जा रहा है। हर साल हालांकि इस तरह के कीर्तिमान बनाए जाते हैं और पिछले साल के कीर्तिमान को तोड़ दिया जाता है। तो इस बार 24 लाख दियों को प्रज्वलित कर पिछले साल के कीर्तिमान को तोड़ा जा रहा है। अयोध्या में दीपोत्सव का ये विहंगम दृश्य आप अपने टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं। खास तौर पर इसके लिए तैयारियां की गई हैं और वहां पर जैसा कि हम जानते हैं कि कुछ ही दिन पहले उत्तर प्रदेश सरकार के कैबिनेट की भी बैठक हुई थी। आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी वहां विशेष रूप से पहुंचे हैं और 50 देशों से भी अधिक राजदूत जो यहां पर भारत में हैं, उनके 50 देशों से भी ज्यादा देशों के राजदूत वहां पर उपस्थित हो रहे हैं इस विहंगम दृश्य का प्रत्यक्ष दीदार करने के लिए। तो ये रंगारंग कार्यक्रम, ये रंगारंग तस्वीरें अयोध्या से।
का समर्पण, सभी श्रद्धालुओं की आस्था, प्रेम, विश्वास आज मूर्ति रूप ले रहा है। भगवान प्रभु श्री राम का आशीर्वाद हम सब पर बरस रहा है। पूरा आसमान छा गया है रोशनी से। और दोस्तों, ये हमें सिखाता है कि हम अपनी मेहनत से जब ऊंचाइयों पर जाते हैं तो पूरे अपने आप को ही नहीं बल्कि पूरे विश्व को प्रकाशित करते हैं। विहंगम दृश्य है, अलौकिक अनुभूति। और दर्शकों,
जितेश जी, जहां तक इतिहास के बारे में बताएं, 2017 से लेके 2023 तक जितना भी हम लोगों ने लक्ष्य लिया है, हमेशा उससे ज़्यादा ही दीपक जले हैं। जैसे इस बार का लक्ष्य अगर हम लोग 21 लाख का लिए थे तो देखिए भगवान राम की कृपा से 22,23,000 दिया जलाने में हम सफल हुए हैं। ये बिना भगवान राम के कृपा के संभव नहीं था। विहंगम दृश्य देखिए, आसमान में बहुत तरीके की रोशनी से नहाया अपना आसमान, ऐसा लग रहा है त्रेता युग में भगवान राम के आने से ये प्रसन्नता है, चारों तरफ उत्साह।
जी हाँ, बहुत बेहतरीन ये नज़ारा है। एक के बाद एक आतिशबाजियां, सुंदर सुंदर आतिशबाजियां और ये विहंगम अलौकिक दृश्य, बहुत बेहतरीन। ऐसा लग रहा है कि पूरा संसार आज दीपोत्सव मना रहा है। जय श्री राम, जय जय श्री राम, भारत माता की जय। दिव्य अनुभूति, हर तरफ रोशनी, सभी की निगाहें आसमान पर, एक के बाद एक बेहतरीन आतिशबाजियों का प्रदर्शन। ऐसा लग रहा है प्रभु श्री राम के आशीर्वाद की बारिश हो रही है। हर तरफ से, हर तरफ से प्रभु श्री राम की कृपा चारों तरफ बरस रही है। अलौकिक, अद्भुत, अविश्वसनीय। इस चकाचौंध से पूरा विश्व प्रकाशित हो। एक भारत श्रेष्ठ भारत। ये उत्सव है प्रभु श्री राम के 14 वर्ष के वनवास के बाद उनकी नगरी राम नगरी, अयोध्या नगरी लौटने का। तमसो मा ज्योतिर्गमय, और सत्य की जीत है, धर्म की जीत है, यह जीत है विश्वास की। पूरा।
भव्य दृश्य आप देख रहे थे, सीधा प्रसारण राम की नगरी अयोध्या से, जहां पर कि दियों को जलाने का एक नया विश्व रिकॉर्ड बनाया गया। और अब बात करते हैं कि इस बार किस तरह से वोकल फॉर लोकल और मेक